और स्वागत है manndaykibaat में। आज हम ट्रिप से वापस आ चुके हैं सुबह सुबह। कैसे आए, छोटी सी क्लिपिंग है, वो देखो जाके। और मेरा मन है कि ऐसे manndaykibaat मंडे टू मंडे करें। और आज तो पोस्ट ट्रिप क्या thoughts हैं, क्या टॉपिक्स हैं, मतलब क्या लगा मुझे ट्रिप में और कैसा रहा और क्या हैक्स रहे, उसके बारे में थोड़ा बात करेंगे और शायद आइकिया भी जाएंगे। तो पहले जल्दी से क्लिपिंग देखो कैसे पहुँचे, क्योंकि सुबह सुबह आए और सोचा कि जिम जा जाएंगे, जिम कैंसिल वैंसिल नहीं करेंगे क्योंकि जिम जाना है। तो बस चाहे जितनी एक्सरसाइज हो पाएगी आज उतना करेंगे, क्योंकि उसके बाद क्लास भी है। तो देखो आगे और फिर शाम को बात करते हैं, तो जुड़े रहो। ओके, पर there is no one inside, कोई था ही नहीं। और अभी मैं नहीं हॉप बानहॉफ में और दो घंटे बाद ट्रेन है। अभी जैसे कि देखा कि ट्रेन जो है वो पूरी खाली है, क्योंकि जो स्ट्राइक की दोबारा से ट्रेन है I think वो साढ़े चार से अगली ट्रेन चालू है, तो उसी से जाना है। तो अभी थोड़ी देर यहाँ सिटी डोनर में बैठे थे, क्योंकि मेरे साथ जो है उसको कुछ डोनर वगैरह खाया उसने और अंदर थोड़ी गर्मी भी थी। पर हाँ, अब अपने यहाँ हॉप बानहॉफ पे, हॉप बानहॉफ के सामने ही है सिटी डोनर, ये हमारे पीछे हॉप बानहॉफ। तो यहाँ आ गए और पौने चार तो हो गए, साढ़े चार की ट्रेन है, वो पकड़ेंगे। ये अपना मैनहाइम और ये यहाँ हॉप बानहॉफ। और फाइनली हमारी ट्रेन आ चुकी है साढ़े चार बजे एग्जैक्ट टाइम पे, और अभी एक घंटा लगेगा पहुँचने में। फाइनली kaiserslautern हॉप बानहॉफ आ गए और सुबह के साढ़े पाँच बजे। ये देखो सुबह ही हो गई है ऑलमोस्ट, पर अपनी छः बजे की फाइव फिफ्टी की बस है यहाँ से यूनिवर्सिटी की, तो उससे वापस जाएंगे रूम पे। तो अपनी बीस मिनट बाद बस है और दस मिनट में पहुँचेंगे, तो छः बजे तक पहुँच जाएंगे और फिर सुबह बात करते हैं। सुबह तो हो गई है, मतलब फिर आके बात करेंगे। तो भाई जिम कर लिया और अपना जोना में रिलैक्स भी किया। अब ज़रा मेंसा आ गया और अपना खाना उठा लिया है। ये देखो आज ये ज़रा मतलब अच्छी मोज़रेला और थोड़ा वेज और फ्राइज़ और सलाद और सूप है, तो अच्छा खाना है वैसे। आराम थोड़ा करेंगे <laughs> खा के और फुल मील लेंगे। तो भाई क्लासेस वगैरह भी हो गई, मेंसा में खाना हो गया था, क्लासेस ख़त्म। और अभी ज़रा आइकिया आया हूँ, हालांकि आइकिया पे अलग से वीडियो बनाऊंगा। अभी मेरे को एक मिरर देखना है तो वो देखने आइकिया आया हूँ। उसके बाद जाके आज की manndaykibaat करेंगे शाम को। शाम हो चुकी है और क्या बढ़िया सनसेट निकला है, वाह। ऐसी बढ़िया लाइट सी धूप आ रही है ना, बढ़िया लग रहा है एकदम। और थोड़ा आगे से दिखाता हूँ ऐसे। ये देखो भाई इतना प्यारा नज़ारा, एकदम पेड़ के बीच से सीधा सूरज की रोशनी। तो थोड़ा नीचे जाके बात करते हैं और क्या एक्सपीरियंस था, क्या वैसे मुझे ट्रिप में क्या लगा और क्या चीज़ें नीचे जाके बताते हैं। और नीचे आ गए और पीछे क्या बढ़िया सनसेट हो रहा है, बढ़िया दिख रहा है एकदम। तो हाँ, अब जो मुद्दा है उस पर बात करते हैं। मुद्दा यही है कि जो thoughts हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि कुछ चीज़ें जैसे क्या एक्सपीरियंसेस है वो भी शेयर करते हैं, दिन तो दिखाते ही रहते हैं। तो पहली चीज़ तो मुझे ये लगी, क्योंकि मैं निकला सोलो था, सोलो ट्रिप पे, राइट। तो उसमें क्या होता है, ऐसा नहीं है कि भाई मतलब मुझे ऐसा लगता है कि ग्रुप में जाना है या बहुत वो है, ग्रुप में भी जा सकते हैं, ग्रुप में जाने का अपना अलग फ़न है, लेकिन ट्रिप बहुत कुछ प्लान ही नहीं की थी। थर्सडे को एक दिन बैठा और सोचा कि भाई कहीं चलते हैं, और लगा कि, और ऐसा नहीं कहीं चलते तो कहीं भी चले गए, लेकिन ये चीज़ होती है कि स्टूडेंट ट्रिप्स होती हैं तो वो ना काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पे होती हैं, और यूरोप की ट्रिप, ट्रैवल ट्रिप्स होती हैं, तो वो सब ऐसे कर ही सकते हैं। तो उसमें मेरे को एक तो पहले गाड़ी गुजर जाए, तो मुझे ये लगता है ना, उस दिन मैंने यही सोचा कि भाई जब ट्रिप है तो कहीं अलग जगह एक्सप्लोर करके आते हैं, और मेरे को एकदम से प्राग की ट्रिप दिखी और उसमें पिल्सन और अपना कार्लोवी वैरी की ट्रिप, तो भाई वो करीब बुक और सीधा गए। और पता है इस ट्रिप में ना, जैसी मैं बस स्टॉप पे था, क्योंकि बस के लिए देखा ही होगा दो घंटे वेट करना पड़ा, तो रैंडमली मतलब एक बंदा और सोलो ट्रिप कर रहा था मोरक्को से, वो मिल गया यहीं kaiserslautern से ही था। तो वो कहता कि अच्छा ये है, क्योंकि लोग ऐसे कंबाइन हो जाते हैं कि भाई चलो किसी के साथ जुड़ जाएंगे, किसी ने कोई जगह ढूंढी होगी तो हम भी वो जगह देख लेंगे। तो उस ट्रिप में तो ऐसे लोग मिले, और फिर जब हम उतरे पहली लोकेशन पिल्सन में, तो सोलो सोलो ट्रिप करने वाले दो लोग और मिले, तो ऐसे तीन चार लोगों का ग्रुप बन गया। कोई बांग्लादेश से था, कोई I think Cola Zimbabwe, और एक वो मोरक्को से, अलग अलग जगह से थे, और कुछ अलग अलग जर्मनी के एरिया से थे। तो बस यही होता था कि भाई उतरे और अपना जगह का तीन चार घंटे का टाइम मिला है, तो कुछ लोग रिसर्च करी या कुछ करी और लोकेशन साथ में देखने चले गए, तो थोड़ा अलग अलग पर्सपेक्टिव भी मिलता है उसमें, और थोड़ा ऊंचा करके बात करते हैं। तो ये तो हो गई पहली चीज़, ठीक है। वहाँ पहुँचे तो सोलो जाओ तो अलग अलग जगह से जो लोग आए होते हैं ना, तो मिल के हर जगह के बारे में पता लगता है कौन कैसे कहाँ से आया है, और अच्छा एक्सपीरियंस ही होता है। नहीं भी मिलते तो भी हम सोलो तो थे ही, हम तो भाई नाप देते तब भी। <laughs> पर उसमें पूरा वॉकिंग टूर की जगह थी जो बताई थी, और मैप दे देते हैं हाथ में। मैं कुछ नाम था, जैसे मैं P M to M trips के साथ गया था, तो वो ना ट्रैवल का ध्यान रख लेते हैं, ट्रैवल और मान लो एक दो घंटे का जो गाइडेड टूर है, तो गाइडेड टूर करा के बस छोड़ दिया वहाँ पे कि भाई वो अपने हिसाब से, क्योंकि अगर वो ले जाएंगे यहाँ चलो वहाँ चलो, मजबूरी वाला काम हो जाता है। तो दो घंटे भाई शहर दिखाया और भाई अपने हिसाब से जो जगह पसंद है ना वहाँ चल लो। जैसे हमें अभी ये पीछे रास्ता पसंद आ रहा है। उसके बाद जब ये ट्रिप हुई, अब मैं तो निकल गया था, फिर ये था कि उस टाइम पता लगा कि ट्रेन्स जो हैं वो जर्मनी में स्ट्राइक हो गई है संडे से ट्यूसडे। लेकिन ये ट्रिप मैं वैसे कैंसिल करना भी नहीं चाह रहा था, रिफंड रिफंड दे भी देते, लेकिन मेरा मन था कि भाई जाएं। हालांकि उन्होंने कहा मतलब अलग अलग सिस्टम था उनका। लेकिन जब हम गए ना, और मैं ये सोचा भाई आने का आते टाइम देखेंगे, क्योंकि कोई ना कोई मतलब वही है, अगर अकेले निकल जाओ ना कुछ ना कुछ जुगाड़ आदमी बना ही लेता है, तो किसी ना किसी से हेल्प ले लेंगे या टैक्सी कर लेंगे, कुछ कर लेंगे, पर आ जाएंगे। और क्या हुआ होगा लौटते वक्त, मेन चीज़ जो ट्रेन दिखी, मेरा एक दोस्त है जो अली रज़ा था, वैसे उसने बोला था कि अगर कुछ ना मिले तो मैं गाड़ी लेके आ ही जाऊँगा। लेकिन जब हम पहुँच रहे थे ना और बस पकड़ी थी हमने, जब मैंने व्लॉग एंड कर दिया था कार्लोवी वेरी पे, और उसके बाद जब बस पकड़ के आठ नौ बजे के राउंड भाई स्ट्राइक कॉल्ड ऑफ हो गई, तो और ट्रेन चालू हो गई चार बजे से। तो यही होता है कि इतना प्लानिंग वैनिंग, मतलब मैं तो इतना भरोसा क्या ही करना, अपने आप ही ट्रेन when सब चालू हो गई लौटते टाइम। तो एकदम बढ़िया चीज़, नहीं भी होती तो भी जुगाड़ बैठा ही लेते आने का। तो ये चीज़ थी। और आ, बस ये था कि वेट करना पड़ा दो घंटे, पर कोई नहीं, दो ढाई घंटे वेट करना पड़ा ट्रेन का, पर अच्छा है भाई ट्रिप का एक्सपीरियंस लेकिन बहुत सही था। अब आते हैं जो सबसे रैंडम चीज़ हुई है ना, जो व्लॉग में देखी होगी, अगर नहीं देखी तो एंड में एंड तक जाके देखना, प्राग का नाइट वाला व्लॉग। मैं ऐसी व्लॉग एंड कर रहा था कि भाई चलो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में बात करते हैं, तो एक बंदे, दो तीन बंदे ऐसी ना इस करके जो गए थे, और उनको मैं बोला डांका शोन, ठीक है, वो बात हो गई ख़त्म। अब हम लोग मतलब मैं रात को अलग निकल के थे, ग्रुप डिवाइड कर लिया था क्योंकि बाकी लोगों को खाना खाना था, हमें भाई शहर देखना था, तो अपना स्प्लिट हो जाओ, जिसको जो करना करे। और जब हम गए ना और सब ऐसे मिले, बहुत पता नहीं कितना टाइम होता है, टाइम मुझे याद नहीं है, पर रात को ना रैंडम ट्रेन ली कि लास्ट ट्रेन है और अब हमें घर पहुंचना पड़ेगा, ठीक है। घर जब वो मेट्रो में बैठा है तो पहले मैं कहीं और बैठा हुआ था पीछे, और इन लोगों ने कहा ये लोग कहीं आगे जाके बैठ गए, तो मैं जाके ना बैठ गया, और मैं एक जने के बगल में बैठ गया ऐसी रैंडम की चलो सीट चेंज कर लेते हैं, बाकी लोग भी वहीं बैठे हैं, बुला रहे हैं तो चलते हैं। और क्या हुआ वो बंदा ना मेरे को ऐसे बुलाता, हेलो, तो पहले तो मेरे को बोला, कहता you remember मी, कहता you were shooting video, तो मुझे लगा इसने कहीं देखा होगा भाई व्लॉग वॉग करते हुए मेरे को, तो कहता you remember you shooting ऐसे करके कुछ बोल रहा। <laughs> तो मैं मैं पहले समझा नहीं, तो कहता ओ I said nice ये वो, फिर मुझे याद आया, मतलब मेरे को तो उसकी शक्ल याद नहीं थी क्योंकि अंधेरा था, मैं वीडियो ब्लॉग बना रहा था। और भाई फिर याद आया ये वही बंदा है और ये पहचान गया था। फिर कहता <laughs> और इतनी रैंडम चीज़ लगी मेरे को कि वो बंदा खुद आके कह रहा कि मैं ही पीछे से चिल्ला रहा था ये वो, और फिर आके उसने फिर उसके साथ वीडियो बनाई, उसका भी कुछ चैनल वैनल था, उसका लिंक डाल दिया था वीडियो में, तो उसके साथ वीडियो बनाई। तो भाई ऐसी रैंडम चीज़ होती है ना, मतलब निकल जाओ।
ज़्यादा प्लानिंग जो है, ठीक है, ऊपर ऊपर से ओवरव्यू पता रहता है, पर भाई निकल जाओ, मस्त रैंडम चीज़ें होती है और मज़ा आया इस ट्रिप में बहुत। और फिर आज आके थोड़ा वर्कआउट किया, हालांकि बढ़िया कार्डियो हुआ ट्रिप में। इन ट्रिप्स में हॉस्टल का इंतजाम कैसे होता है इस पर अलग वीडियो बनाएंगे, राइट, क्योंकि और ट्रिप्स मारेंगी। तो यही एक्सपीरियंस मेरे को मेन तो अभी याद आ रहा है, यही शेयर करना था। तो मैं सोच रहा हूँ इस टाइप का चालू करते हैं। बाकी तो कमेंट में लिख के बताओ कि भाई, वैसे तो मुझे मेरा ये आइडिया है कि कोई भी इन्फॉर्मेशन देनी हो, कुछ करना हो तो इस टाइप की वीडियोस बनाऊंगा और मंडे टू मंडे ट्राई करेंगे कि शेयर करें। कुछ मंडे अगर कहीं ट्रिप पे गए होंगे क्या होगा तो देख लेंगे, लेकिन कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेटिव चीज़ या जो thoughts होंगे वो मंडे को अपना डाल देंगे, बाकी दिन भी डालेंगे ही। पर हाँ, तो यही था आज manndaykibaat के लिए। और आज अभी आई क्या गए थे, शीशा ले आए उठा के, क्योंकि बॉडी मिरर चाहिए था एक, था ही नहीं कोई मिरर यार। और बस अब जाके थोड़ा पढ़ाई का काम करना है, फिर वीडियो का काम करना है, वीडियोस बराबर करनी है, और उसके बाद ज़रा बॉडी की भी मैं सोच रहा हूँ पहले पिक्स लेता रहता हूँ ताकि एक रेफरेंस के लिए रहेगा कि इस वीक इतना, इस वीक इतना। तो यही सब था। और ख़त्म करते हैं। बढ़िया पंछियों की आवाज़ आ रही है आगे, ये देखो यहाँ पे मस्त व्यू एकदम, और सनसेट भी लगभग हो ही चुका है। और ऐसे ही manndaykibaat में मिलते रहेंगे और बनाते रहेंगे। बाकी तो देखते रहो, हर दिन कुछ ना कुछ चीज़ें प्लान नहीं होती हैं, हो जाती हैं अपने आप। अगर मैं बहुत ही प्लानिंग करके जाता कि भाई ये ऐसे मिल जाएगा, वो वहाँ से ऐसे मिल जाएगा, तो नहीं होता। अपने आप ही चलते रहो ना अपना मस्त, तो हो जाती हैं चीज़ें। स्ट्राइक वाइक कैंसिल सब नहीं भी होती तो भी जुगाड़ बैठा ही लेते। पर यही था। और बाकी बताओ कैसा है, और मिलते रहेंगे। और कल का व्लॉग देखो, और I hope enjoy किया होगा प्राग का व्लॉग। एक चीज़ और जो बस लास्ट में ऐड है वो ये है कि प्राग का व्लॉग पहले मैं सोच रहा था कि 20-30 मिनट का बन रहा है, क्योंकि मैं हर चीज़ दिखाना चाह रहा था, राइट। तो मैंने सोचा या तो इसको ब्रेक कर देता हूँ 20 आठ मिनट में, लेकिन फिर मेरे थॉट आया कि भाई जो कंटिन्यूटी है ना वो ब्रेक हो जाती है। जैसे अगर कहीं चल रहा है चल रहा है, फिर भाई ब्रेक कर दिया, बहुत ज़्यादा ब्रेकिंग नहीं लगा था। तो बस यही है। तो ये चीज़ ट्राई करके देखते हैं कि बड़ा व्लॉग, मतलब अपने रिव्यू बताओ। मुझे तो लगता है कि कंटिन्यूटी ब्रेक नहीं होनी चाहिए। बाकी कमेंट में लिखो कि भाई छोटे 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 मतलब कंपैरिजन टू थर्टी मिनट्स छोटे चाहिए या बड़े बड़े। तीस मिनट भी मुझे लगता नहीं बड़े हैं, एंगेजिंग था मुझे तो भाई पूरा एंगेजिंग, मतलब चलते रहो दिखाते रहो। तो क्योंकि मैं ढंग से दिखाना चाहता हूँ कि भाई ऐसे नहीं कट कट लगा के भी कर सकते हैं, पर हाँ एक वो होता है ना जो थोड़ा एकदम ही <laughs> रॉ फीलिंग देने वाला, तो यही है। तो अभी तो ये सोचा, पर हाँ ये I think Prague का व्लॉग बड़ा होगा, पर अच्छी बात है। और बड़े छोटे जैसे ब्लॉग बनते रहेंगे वैसे डालते रहेंगे, क्योंकि प्लान तो मैं करता नहीं कि भाई आठ मिनट का ही बनाना है। कुछ चीज़ें हो जाती हैं, दिखानी पर दिखाना चाहता हूँ तो डाल देता हूँ। तो यही था आज की mannday Ki Baat के thoughts के लिए, और बाकी तो पता ही है, आगे जाके बोलते हैं कि लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करने ना करने में ज़्यादा टाइम लगता नहीं, तो कर दो। चलो बाय बाय।